नमस्कार दोस्तों, मैं Himanshu Parashar. हर साल एक बड़ा ही डिमांडेड क्वेश्चन उठता है सभी के मन में, स्पेशली class 10th और class 12th की बात करें तो उनके माइंड में ये चलता रहता है कि रिजल्ट कब आएगा, एग्ज़ाम कब होगा, टाइम टेबल कब आएगा। तो अब टाइम टेबल पे इस वक्त काफ़ी सारे मैसेजेस थे, मैं काफ़ी टाइम से वीडियोस नहीं बना पा रहा था, पर मैसेजेस मेरे को डेली आ रहे थे कि हमारा टाइम टेबल कब आएगा और प्रिपरेशन किस तरीके से करना है। ठीक है, मैं सबसे पहले टाइम टेबल वाला डाउट क्लियर कर देता हूँ। देखिए, टाइम टेबल आपका दस दिसंबर तक आने के चांसेस नहीं है, सात दिसंबर तक तो आने के चांसेस नहीं है। उसके बाद आपका टाइम टेबल कभी भी आ सकता है। सात दिसंबर के बाद से आपका टाइम टेबल कभी भी आ सकता है, ये पहली चीज़ थी। ठीक है, अब आपका एग्जाम कब होगा ये वाला एक डाउट सता रहा होगा, तो इसको भी मैं क्लियर कर देता हूँ। आपका एग्जाम शुरू हो जाएंगे, मतलब प्रैक्टिकल एग्जाम आपके शुरू हो जाएंगे दस फरवरी के बाद से। प्रैक्टिकल एग्जाम शुरू हो जाएंगे दस फरवरी के बाद से, और आपके एग्जाम वही होंगे जो आ, सबके होते हैं मार्च में, एक मार्च से लेकर इकतीस मार्च तक सारे के सारे एग्जाम्स खत्म हो जाएंगे, class 10th के भी और class 12th के भी, mp board की। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। अब बात करते हैं प्रिपरेशन पर। तो आप मेरे को कमेंट करिएगा आप इंटरेस्टेड कितना है, पहले तो मैं देखना चाहता हूँ आपकी तैयारी कितनी हो गई है, ये भी चीज़ मैं देखना चाहता हूँ। उसके बाद हम प्रिपेयर प्रिपरेशन करेंगे। पिछले साल बहुत सारे लोगों का अच्छा परसेंटेज बना, मैं जितना जितनों के भी रिजल्ट हैं जो मेरे साथ पढ़े हैं उन सभी के मैं रिजल्ट शेयर करने की कोशिश करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और कम, कम्युनिटी ये होता है एक, <clears throat> आप कभी भी यूट्यूब पर डालेंगे Himanshu Coaching Classes तो कम्युनिटी पे जाना, वहाँ पर मैं उनका रिजल्ट डालूंगा। जितने भी मेरे साथ मेरे साथ जो स्टडी करते थे, मेरे साथ पढ़ते थे, मतलब हमारा एक ग्रुप था व्हाट्सएप पर, उस पर हम कंटेंट देते थे और यूट्यूब पर भी जुड़े हुए थे। वैसे ही तो जो भी करना चाहता है, मैं class 12th में commerce में पढ़ाता हूँ, तो आप चाहें तो कमेंट कॉलम में कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी किस तरीके से प्रिपेयर करना है ये मैं आपको बता दूंगा। इसी के साथ साथ एक लास्ट बात बोलना चाहूँगा, class 10th से भी और class 12th से भी, वो बात यह है कि आपको टाइम टेबल का इंतजार नहीं करना है। ये समझ लो कि टाइम टेबल आ गया है, क्योंकि आने वाले दस से पंद्रह दिन में टाइम टेबल आ जाएगा, ये बात तय है। ठीक है, पर यदि आप ये सोच रहे हो कि जब टाइम टेबल आ जाएगा तब से मैं प्रिपरेशन शुरू करूंगा, तो एक बात को याद रखो, जब टाइम टेबल आ जाएगा ना तो सभी तैयारी शुरू कर देंगे, पर आपको लीड लेके चलना है। तो ऐसा समझो, इसलिए लीड लेके चलो, अभी से प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट कर दो। क्लियर है ये वाली बात, है ना। जो भी अपडेट होगी, जैसा भी टाइम टेबल आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बहुत सारे टाइम टेबल फेक भी आएंगे इस बीच, बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियोस भी आएंगी। तो मैं यही चाहूँगा कि अपना टाइम बर्बाद ना करके चैनल को ये वाले सब्सक्राइब करके रख लीजिए। जैसे ही कोई भी रियल टाइम टेबल आता है mp board की तरफ से, मैं तुरंत आपको प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। ये वीडियो यहीं तक था। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इसी के साथ साथ Telegram channel Himanshu coaching classes को ज्वाइन रखिएगा, ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। Thank you.